आप लोगों की स्क्रीन के सामने एक शख्स की आप लोग फोटो देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि इन्हें आप सभी लोग जानते भी हैं। इनका नाम है बाबा रामदेव। इनकी कुछ और पिक्चर देख लीजिए, उसके बाद हम लोग और कुछ बात करते हैं। ये आप देखिए हमारे होम मिनिस्टर साहब अमित शाह साहब हैं, ये मोदी साहब हैं, ये पवार साहब हैं, ये आप देखेंगे कि आपके अन्ना हजारे साहब हैं, ये आप देखेंगे आपके आंध्र प्रदेश के चंद्रबाबू नायडू साहब हैं, ये आप देखेंगे फडणवीस साहब हैं महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री, और ये आप देखेंगे लालू यादव के साथ बैठे हुए हैं, और ये आप देखेंगे शिवपाल यादव अखिलेश यादव के साथ ये मिल रहे हैं बाबा रामदेव। और इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि बाबा रामदेव राजनीति की दिशा और दशा को भांपने में बड़े माहिर खिलाड़ी हैं। आप देखिए कि जब उन्हें मालूम होता है कि इस पार्टी की सरकार आने वाली है, उसकी तरफ हवा चलने वाली है, तो उसी की तरफ की बात करने लगते हैं। और आप देखेंगे कि 2014 में ऐसा लग रहा था कि प्रधानमंत्री मोदी के रूप में मोदी साहब बनेंगे और मोदी को एक तरह से आप सोचिए कि बहुमत मिलने वाला है। तो आपने देखा होगा कि बाबा रामदेव मोदी साहब का बीजेपी का सपोर्ट करने लगे थे। और आप देखिए कई, इसीलिए इनके कई नाम रख दिए लोगों ने। कोई इन्हें बाबा रामदेव कहता है, कोई इन्हें लाला रामदेव कहता है, कोई व्यापारी कहता है, कोई आप देखिए कि विवादों के गुरु भी कहता है। क्योंकि आप देखिए कि ये इस तरह की बयानबाजी करते रहते हैं जिसके कारण हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। और आज हम लोग बाबा रामदेव के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि बाबा रामदेव असल में इनका वास्तविक नाम कुछ और ही है। और मुझे लगता है कि इनका वास्तविक नाम जानकर आप लोग शायद और कोई आपकी छवि आपके सामने आएगी। तो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं बाबा रामदेव साहब, और योग गुरु भी इन्हें कहा जाता है। और कई लोगों का तो ऐसा भी मानना है जी, देखिए योग हमारे देश में आप समझिए कि हजारों साल पहले की बात है, हमारे जो महर्षि ऋषि हुआ करते थे उनकी देन है योग। योगा हम लोग करते हैं ना, लेकिन कुछ लोग योगा को बाबा रामदेव की ही देन मानने लगे हैं। आप देखेंगे तो इनका नाम है रामकृष्ण यादव। क्या नाम है इनका? रामकृष्ण यादव, यानी कि यादव जाति से आते हैं। और इनका उपनाम बाबा रामदेव और योग गुरु भी इन्हें कहा जाता है। बाबा रामदेव का जन्म होता है 25 दिसंबर 1965 को। कब? 25 दिसंबर 1965 को इनका जन्म होता है सैयद अलीपुर, कस्बा-नांगल चौधरी, जिला महेंद्रगढ़, हरियाणा में इनका जन्म होता है। एक बार आप लोग हरियाणा को भी देख लीजिए, ये आपको दिखाई दे रहा होगा, यह है हरियाणा, ठीक है। तो इनका हरियाणा में जन्म होता है बाबा रामदेव का।
इनके पिता की बात करें तो रामनिवास यादव इनके पिता का नाम और गुलाबो देवी इनकी माता का नाम। और विद्यालय की बात करें तो गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हरिद्वार, हरिद्वार से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। अब बात करते हैं बाबा रामदेव की योग गुरु बनने की कहानी क्या है। तो योग के बारे में गहन अध्ययन करने के लिए बाबा रामदेव हिमालय की यात्रा पर गए और वहां पर रहे कई साधुओं से बाबा रामदेव ने मुलाकात की और अपना समय व्यतीत किया वहां। और उन योगियों में से बाबा रामदेव को योग के बारे में शिक्षा मिली और हिमालय से लौटने के बाद बाबा रामदेव की मुलाकात आचार्य बालकृष्ण से हुई और भी हरिद्वार पहुंच जाते हैं। और इनके सहयोगी है, आप सभी जानते हैं कि आचार्य बालकृष्ण इनके सहयोगी हैं, जो भी ये ट्रस्ट चलाते हैं, संस्था चलाते हैं, उसमें इनकी भी भागीदारी है आचार्य बालकृष्ण की। और रा, रामदेव बाबा ने सन उन्नीस सौ पंचानवे में दिव्य योगा मंदिर संस्थान की स्थापना की और जिसका मुख्य उद्देश्य यही था कि जनता के बीच योगा का प्रचार प्रसार करना है। इसके माध्यम से वे योग का प्रचार प्रसार करने लगे और स्वयं लोगों को योग की शक्ति और योग अभ्यास कराने लगे। एक बात तो आप लोग भी जान लीजिए, अगर आप लोग अवसाद में यानी कि टेंशन में रहते हैं, एंजाइटी इस तरह की आपको प्रॉब्लम है, तो योगा आप लोगों के लिए एक आपका ही रामबाण है। और योगा मुझे लगता है कि किसी भी धर्म से हैं आप लोग, कुछ भी हैं, कोई भी जाति हो आपकी, योगा सभी को करना चाहिए। मैं कहता हूँ बाबा रामदेव की बात मत मानिए, वैसे भी आप लोग आपके जो आप सोचिए ऋषि मुनि रहे हैं, उन्होंने उनकी देन समझ के आप लोग करने लगिए, क्योंकि मैंने देखा है कि कई आलोचक भी हैं बाबा के और कई इनके प्रशंसक भी हैं। धीरे धीरे बाबा रामदेव के साथ बहुत लोग जुड़े और भी अपना शिविर लगाकर लोगों को योग की शिक्षा देने लगे। और इसी बीच सन 2003 में बाबा रामदेव के साथ आस्था चैनल जुड़ गया, जो बाबा रामदेव की योग शिविर का प्रसारण लाइव टेलीविजन पर देने लगे और जिसमें योग घर घर पहुंचने लगा। यह पहला मौका था जब देश की अधिकांश जनता को योग के बारे में जानकारी प्राप्त हुई। लोगों तक आप देखिए कि योगा को पहुंचाना का, योग को पहुंचाने का श्रेय आप देखेंगे किनके किसको जाता है, बाबा रामदेव को। ग्रामीण क्षेत्रों में लोग इससे पहले योग के बारे में बहुत ही कम जानकारी रखते थे, पर रामदेव बाबा की योग अभ्यास को देखकर लोगों ने योग सीखना शुरू कर दिया और यह योग के क्षेत्र में एक बहुत बड़ी क्रांति थी, जिसका नतीजा हुआ कि आस्था चैनल बहुत प्रसिद्ध होने लगा और बाबा रामदेव को फॉलो करने वालों की संख्या भी बढ़ती चली गई। बाबा रामदेव का योगा लाखों लोग देखने लगे और इसका प्रचार देश के अलावा विदेशों में भी होने लगा। यह वह समय था जब बाबा रामदेव लाखों लोगों तक एक साथ जुड़े और बहुत ही लोकप्रिय हो गए।
बाबा रामदेव ने इसके बाद यो, योग को अमेरिका और इंग्लैंड जैसे देशों में भी पहुंचाया और देश विदेश में यात्रा भी की बाबा रामदेव ने। आज बाबा रामदेव के कई कार्यक्रम बहुत से टीवी चैनलों पर आप लोग देखते होंगे। बाबा रामदेव समय समय पर योग शिविरों का आयोजन भी करते हैं और योग शिविरों के माध्यम से बाबा भारतीय संस्कृति और योग के महत्व को विदेशों में लोगों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। बाबा रामदेव कहते हैं कि योग वह शक्ति है जिससे पूरा देश स्वस्थ हो सकता है। और इसी में आप देखिए कि 21 जून को पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में बाबा रामदेव ने इसमें प्रमुख भूमिका निभाई। और आज आप लोग 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाते हैं ना, ठीक है। इनकी एक संस्था भी है, पतंजलि योगपीठ आयुर्वेद। योग बाबा रामदेव द्वारा स्थापित पतंजलि योगपीठ एक ऐसी संस्था है जिसमें योग और आयुर्वेद का एक साथ ज्ञान दिया जाता है। और आपको बता दूं कि इस संस्था की स्थापना बाबा रामदेव जी ने योगा और आयुर्वेद पर अभ्यास और रिसर्च रिसर्च के लिए की थी। और भारत में इसके दो कैंपस हैं, पतंजलि योगपीठ फर्स्ट और पतंजलि योगपीठ सेकंड। इसके अलावा यह संस्थान यूके, यूएसए और आप देखेंगे नेपाल, कनाडा, मॉरिशस में भी स्थापित है। और इसीलिए आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय इनकी एक तरह से कंपनी बन चुकी है। रामदेव जी ने साल 2006 में पतंजलि योगपीठ संस्था की स्थापना की थी, जिसका मुख्य उद्देश्य यूके में योगा का प्रचार प्रसार करना है। यानी कि भारत के बाद बाहर भी आप देखेंगे इनका क्या है, इनकी संस्था स्थापित है। साल 2006 में ही रामदेव और बालकृष्ण ने हरिद्वार में पतंजलि आयुर्वेद की स्थापना की थी और पतंजलि द्वारा रोजमर्रा में इस्तेमाल होने वाली सभी वस्तुएं, अनाज, दालें, दलिया, साबुन, बिस्किट, टूथ टूथपेस्ट समेत तमाम चीजें बेची जाती हैं। और आप सभी जानते हैं कि अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि बाबा रामदेव कपड़े भी अब निकाल रहे हैं पतंजलि के, और टूथपेस्ट तो मुझे लगता है कि काफी अच्छा रहता है इनका। पतंजलि के आने से कई अन्य विदेशी कंपनियां भी प्रभावित हुई हैं। इसके साथ भारत में कई लोगों को रोजगार भी मिला है और पतंजलि के स्टोर हर शहर में और गांव में आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा बाबा रामदेव पतंजलि स्टोर्स में वैद वैद भी बैठते हैं और जो कि पतंजलि की आयुर्वेदिक दवाइयां देकर बड़े से बड़े रोग ठीक कर देते हैं। तो और मुझे लगता है कि आप हर शहर में इनके स्टोर देखते होंगे। कुछ समय के लिए बाबा रामदेव की राजनीति में भी दिलचस्पी आई और साल 2010 में बाबा रामदेव ने चुनाव में अपनी भागीदारी सुनियो, सुनियोजित करने के उद्देश्य से स्वाभिमान नामक राजनीतिक पार्टी भी बनाई थी। लेकिन फिर थोड़े दिनों बाद उन्होंने राजनीति में आने की अपनी अनिच्छा जाहिर की और साल 2014 में लोकसभा चुनाव में मोदी लहर को देखते हुए वे भी देश के भावी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी जुड़ गए, उनका सपोर्ट करने लगे थे। तो इसलिए कह रहा हूं कि एक तरह से आप देखिए राजनीति राजनीति का मौसम विज्ञान कहिए बाबा रामदेव को।
इसके बाद साल 2011 में योग गुरु बाबा रामदेव ने दिल्ली के रामलीला मैदान में जल लोक बिल, लोकपाल बिल आप लोगों ने सुना होगा, लागू करवाने और भ्रष्टाचार मुक्त भारत की मांग को लेकर अनशन किया था। और इसके बाद आप देखेंगे कि सरकार ने भ्रष्टाचार रोकने के लिए एक कमेटी का गठन किया था। वहीं इस दौरान बाबा रामदेव पर उनके पतंजलि में प्रोडक्ट में मिलावटी खोरी और उनके सबसे बड़े अनुयायी आचार्य बालकृष्ण पर भी नकली पासपोर्ट बनवाने समेत कई गंभीर आरोप भी लगे थे। अन्ना आंदोलन आप लोगों ने दिल्ली का सुना होगा, आप सभी लोग इसे जानते भी होंगे। और लोकपाल ऐसा माना जा रहा था कि कोई लोकपाल आएगा, जादू की छड़ी आएगी और उसे घुमा देंगे तो पूरे देश से भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। आप सभी जानते हैं कि लोकपाल का गठन भी हो चुका है, लेकिन कुछ रिजल्ट नहीं दिख रहे हैं। आप सभी लोग बेहतर भी जानते होंगे, मुझे लगता है कि आप हम सब मिलकर जब तक आप देखिए भ्रष्टाचार को खत्म नहीं करेंगे तक तब तक हमारे देश में भ्रष्टाचार खत्म नहीं होने वाला है। आप देखिए कि जो भ्रष्टाचार को एक तरह से आप पैसा किसी को दे रहे हैं तो आप भी उतने ही जिम्मेदार हैं जितना कि वो लेने वाला जिम्मेदार है। लेकिन एक देश की एक कड़वी सच्चाई है, देश का दुर्भाग्य कहिए, क्योंकि आज आप लोग कहीं भी जाइए बिना पैसे का, बिना रिश्वत का कोई काम भी नहीं होता है, तो आपकी भी मजबूरी बन जाती है कि पैसे देने की मजबूरी हो जाती है। इन्हें कुछ सम्मान भी दिए गए। जनवरी 2007 में भुवनेश्वर की कलिंगा यूनिवर्सिटी के द्वारा डॉक्टरेट की उपाधि इन्हें दी गई थी। जनवरी 2011 में महाराष्ट्र सरकार द्वारा इन्हें सम्मानित किया गया था। 2015 में हरियाणा सरकार ने उन्हें योगा व आयुर्वेद का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया था। आईआईटी और एमटी के द्वारा मानद डॉक्टरेट की उपाधि भी बाबा रामदेव को दी गई। स्वदेशी आंदोलन के लीडर और भ्रष्टाचार के विरुद्ध इन्होंने लड़ाई लड़ी थी। आप सभी जानते हैं कि बाबा रामदेव आज स्वदेशी आंदोलन के प्रमुख नेताओं में से एक हैं। बाबा रामदेव कहते हैं कि अपने देश में बनी वस्तुओं को खरीदें और प्रयोग करें। विदेशी व्यवसायी भारत में आकर सारा धन विदेशों को ले जाते रहे हैं और जिस कारण बाबा रामदेव आज पतंजलि के माध्यम से शुद्ध और गुणवत्ता युक्त नए नए प्रोडक्ट्स को बनाने में लगे हुए हैं, जो आयुर्वेदिक होने के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद भी हैं। और आप देखेंगे कि अन्ना हजारे द्वारा लोकपाल के लिए किए गए अनशन में बाबा रामदेव ने अन्ना जी का आप देखेंगे साथ दिया था। बाबा रामदेव काले धन के भी विरोधी हैं और हर सरकार पर काले धन के लिए दबाव भी बनाते हैं। बाबा रामदेव कहते हैं कि जब विदेश जब तक विदेशों से काला धन भारत वापस नहीं आएगा, वह इसके लिए कोशिश करते रहेंगे। आज देश की जनता का करोड़ जनता का करोड़ों रुपया विदेशी बैंकों में जमा है, जो अगर देश को वापस मिल जाए तो देश का काफी विकास हो सकता है। बाबा रामदेव लगातार ब्लैक मनी वापस लाने और भ्रष्टाचार मिटाने के लिए लगे हुए हैं। ये देखिए बाबा रामदेव की तरफ से एक तरह से कहा जाता है। और आप सभी जानते हैं कि जब 2014 के पहले आप लोग देखेंगे इनके भाषण, तो ये लोग ये कहते थे कि अगर आपको पेट्रोल सस्ता चाहिए, आपको सुविधाएं चाहिए, आपको ये चाहिए वो चाहिए, तो आप लोगों को एक नया प्रधानमंत्री बनाना होगा। यानी कि सीधे सीधा ये बीजेपी का सपोर्ट कर रहे थे।
मोदी की एक तरह से मोदी के लिए प्रचार प्रसार कर रहे थे, जो अभी वर्तमान प्रधानमंत्री साहब हैं इनके लिए। और आजकल आपने अभी कुछ ही दिन पहले देखा होगा, अभी इनसे किसी ने पूछा सवाल तो इन्होंने कहा कि देश की भलाई के लिए अगर आपको महंगा पेट्रोल खरीदना पड़ रहा है तो खरीदिए। थोड़ा उस पत्रकार ने पूछा था तो आपने देखा होगा उस पत्रकार, पत्रकार पर चिल्लाए भी, गुस्सा भी किए उससे। इनसे विवाद भी कुछ जुड़े रहते हैं, विवादों के गुरु भी इसीलिए इन्हें कह देते हैं लोग। 2006 में उन्होंने यह कहकर विवाद खड़ा कर दिया कि ब्रेक लगाने के लिए यौन शिक्षा को योग शिक्षा से बदल दिया जाना चाहिए। उस समय काफी ये चर्चा में भी रहे थे। 2011 में उन्होंने भ्रष्टाचार के लिए मौजूदा सरकार का विरोध किया। उन्हें उसे उन्हें हिरासत में लेने के लिए पुलिस और आरएएफ ने उनके अनुयायियों पर लाठीचार्ज, बैटन चार्ज किया। वह दिल्ली के रामलीला मैदान में महिलाओं के कपड़े पहनकर मंच से कूद गए थे। तो उस समय भी आप देखेंगे इनका काफी चर्चा में बने हुए थे। 2013 में उन्हें एक अज्ञात कारण के लिए हवाई अड्डे के प्राधिकरण द्वारा लंदन के हैथ्रो हीथ्रो हवाई अड्डे पर 8 घंटे के लिए हिरासत में भी लिया गया था। जब फिल्म पीके रिलीज हुई तो उन्होंने हिंदू धर्म की खराब छवि को चित्रित करने के लिए फिल्म की निंदा भी की थी। दिसंबर 2016 में हरिद्वार की एक अदालत ने उनके पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड पर गलत ब्रांडिंग, ब्रांडिंग और भ्रामक विज्ञापन दिखाने के लिए 11 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया था। एलोपैथी और एलोपैथिक डॉक्टर को लेकर रामदेव बाबा ने कुछ दिन पहले आपने देखा होगा बयान दिया था। उन्होंने कहा था एलोपैथी मूर्खतापूर्ण विज्ञान है। और आप देखिए कि इसको लेकर देश भर में उनकी आलोचना की गई थी। और आप सभी को मालूम है कि बाबा यही नहीं रुके और उन्होंने एक योग शिविर के दौरान एक व्यक्ति से बात करते हुए डॉक्टर्स पर तंज कसा। उन्होंने कहा है कि तीसरा बोला हमें डॉक्टर बनना है, टर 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 बनना है। और डॉक्टर 1000 डॉक्टर कोरोना की डबल वैक्सीन लगाने के बाद मर गए। कितने 1000? कल का समाचार है। अपने आप को नहीं बचा पाए तो कैसी डॉक्टरी। ये बयान और तंज के कारण तमाम डॉक्टर्स ने उनके बेहद खफा हो गए थे, उन पर मानहानि का केस भी कर रहे थे। और उस समय सोचिए कि देश विदेश में बाबा की बाबा की क्या हो रही थी, आलोचना हो रही थी। बाबा रामदेव कोरोना वैक्सीन के नुकसान को वीडियो के माध्यम से लोगों को बताते हुए उन्हें भ्रमित कर रहे थे। और डॉक्टर्स का कहना है कि बाबा रामदेव मनोबल गिराने की कोशिश कर रहे हैं और लोगों को कोरोना वैक्सीन के खिलाफ भड़का रहे हैं। दरअसल उन्हें एक वीडियो में कोरोना वैक्सीन का मजाक बनाते हुए ये कहते दिखा था कि मरीजों को नहीं पता कि सांस कैसे लेते हैं, इसलिए वे ऑक्सीजन की कमी की शिकायत लेकर डॉक्टर के पास जाते हैं, नकारात्मक फैलाते हैं, नकारात्मकता फैलाते हैं। और उस समय आप सभी जानते हैं कि बड़े बड़े नेता भी, कई पॉलिटिशियन पार्टी, जो पॉलिटिकल पार्टी उनके नेता भी कोरोना वैक्सीन पर आप देखें सवाल खड़े कर रहे थे, तो उनमें से बाबा भी एक थे, ठीक है। और हालांकि उनके द्वारा दिए गए बयानों के बाद स्वास्थ्य मंत्री हमारे उस समय के डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने उनसे अपने शब्द वापस लेने की मांग की थी और बाबा रामदेव ने अपने बयान को वापस भी लिया था, किंतु विवाद होने से ज़्यादा समय तो लगता नहीं है। इस विवाद के बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन आईएमए ने काफ़ी आपत्ति जताते हुए उन पर कड़ी कार्रवाई की मांग भी की थी। देशद्रोह और एवं लोगों को भ्रमित करने जैसे आरोप बाबा रामदेव पर लगाए गए थे। और आप सोचिए कि डॉक्टरों ने बहुत मेहनत की, आप सभी जानते हैं इस बात को, तो मुझे लगता है कि कोई नकार नहीं सकता है कोरोना महामारी में। और आप सोचिए कि उनकी वैक्सीन पर अगर प्रश्न चला लगाएं, उनके काम पर अगर प्रश्न चला लगाएं, तो ये गलत बात है। और उससे इस बयान को लेकर आप देखिए, मुझे नहीं लगता है कोई देश में था जो बाबा का सपोर्ट कर रहा था। सबके द्वारा ये कहा जा रहा था कि आप सही हैं, हो सकते हैं कि आप पतंजलि चला रहे हैं, बढ़िया बात है, लेकिन आप ऐसा भी मत करिए कि दूसरे को आप दूसरे की आलोचना करने लग जाइए। समझ रहे हैं आप लोग कि वही हाल है कि व्यापारी नहीं होता है कि एक आप देखिए कि उसके सामान की वो बुराई करने लगता है, अपने सामान की तारीफ करने लगता है। तो बाबा रामदेव काफ़ी सुर्खियों में रहे। तो यही कहानी है बाबा रामदेव की। और बताइए, किसी के बारे में बात करनी हो तो हम तो करते रहेंगे, हम लोग कहाँ जाने वाले हैं। और आप लोग भी इंजॉय करते रहिए, बाबा रामदेव को देखते रहिए, इनके शब्दों को, इनके बयानों को पढ़ते रहिए।